पापा, मम्मा आपको कब से कॉल कर रही है, आप फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे हैं?
पूजा बेटा, मेरा फ़ोन साइलेंट में है, तू जा, मैं कॉल कर लूँगा उसे। अरे पंडित जी आप यहाँ कैसे आना हुआ?
ऐसे ही यहाँ से गुजर रहा था तो सोचा आपसे मिलता चलूँ। ये आपकी बेटी पूजा है ना?
हाँ पंडित जी, पूजा ही है।
प्रणाम अंकल जी।
खुश रह बच्चा। पूजा बिटिया बड़ी हो गई है, इसके लिए लड़का देखा है आपने? अंकल, लड़का देखने की क्या ज़रूरत है, मैं हूँ ना, आप अपनी बेटी की शादी मुझसे कर दो ना।
अरे राजू, तू यहाँ क्या कर रहा है? जा यहाँ से।
अरे अंकल, पूजा को देखा तो मैं यहाँ आ गया। पूजा तुम कैसी हो?
मैं तो ठीक हूँ।
पूजा पूजा तू चुप कर, ऐसे लफंगे से बात नहीं करते हैं, तू जा यहाँ से।
लफंगा किसे बोला? आप मुझे नहीं जानते हैं, पूजा मुझे जानती है, समझे आप? मैं बहुत अच्छा लड़का हूँ।
हाँ पापा, मैं इसे जानती हूँ।
पूजा तू जा यहाँ से, मैं कुछ नहीं सुनना चाहता। और तू राजू का बच्चा, तू अच्छा लड़का है, तू बता तो जरा कितने क्लास तक पढ़ा है तू?
अरे अंकल, बहुत पढ़ाई करी है मैंने।
अच्छा, तो तूने बहुत पढ़ाई करी है, तो तू ये बता कि तू करता क्या है?
क्या करूँगा काम करके अंकल, अभी तो मैं नल्ला हूँ।
अच्छा, तो तू नल्ला है, भाग यहाँ से, नहीं तो पिट जाएगा तू।
अरे शर्मा जी, ये लड़का कौन है? पागल लगता है।
अरे पंडित जी, इसे आप छोड़ो, आप मेरी बेटी के लिए लड़का तो बताओ, पर ऐसा लड़का मत बताना।
अरे याद आ गया अंकल, आपने पूछा था ना कि मैं क्या करता हूँ, तो मुझे अब याद आ गया मैं क्या करता हूँ। अंकल, मैं पबजी खेलता हूँ, बहुत जल्द लाखों कमाऊँगा।
अच्छा, तो तू पबजी खेलता है, हट निकम्मा कहीं का।
मैं निकम्मा नहीं हूँ, सारी रात पबजी खेलता हूँ और सारे दिन आराम से सोता हूँ।
तू भगता है कि नहीं कि मैं डंडा उठाऊं तेरे लिए?
अंकल आप धमकाओ मत, अभी तो मैं जा रहा हूँ, लेकिन मैं ही शादी करूँगा आपकी बेटी से, याद रखना। अच्छा शर्मा जी, मैं चलता हूँ, अगर मेरी नज़र में कोई लड़का आया तो मैं आपको ज़रूर बताऊँगा।
अरे पुष्पा, कहाँ मर गई तू? बाहर तो आ जरा।
क्या हुआ, क्यों चिल्ला रहे हो?
मैंने तुझे कितनी बार बोला है कि मेरे ऑफिस पूजा को मत भेजा कर, क्यों भेजा था उसे?
अरे वो आपका फ़ोन नहीं लग रहा था, मुझे चिंता हो रही थी आपकी, इसीलिए मैंने भेज दिया।
चिंता हो रही थी मेरी। ऑफिस में ही था, काम कर रहा था, मर नहीं गया था मैं। पूजा यहाँ आना।
जी पापा, आपने बुलाया मुझे?
तू ये बता, उस पागल लड़के को कैसे जानती है तू?
अरे नहीं पापा, वो मुझे रास्ते में मिल जाता है, डेली मिल जाता है, तो मैं क्या करूं? और मुझसे बात करने की कोशिश करता है, मैं भी बात कर लेती हूँ। अच्छा लड़का है पापा।
तुझे सब कुछ पता है कि वो अच्छा लड़का है, उसके माँ बाप के बारे में भी जानती है? पागल परिवार है ये।
हाँ पापा, मैं जानती हूँ, मैं तो उसके घर भी गई हूँ।
हे भगवान, ये लड़की पागल हो गई है। चुप कर तू।
जा अंदर। अब ये मत कह देना कि मैं उससे शादी करूँगी।
हाँ पापा, मैं उसी से शादी करूँगी।
क्या हुआ है? मुझे तो बताओगे। कौन है वो लड़का जिसे मेरी बेटी पसंद करी है?
अच्छा तो तेरे सह से ये सारी चीज़ें हो रही थी। तूने अपनी शादी क्यों नहीं कर ली थी अपने पसंद से? तू भी तो दसवीं तक पढ़ी है। तो तू तो अरेंज मैरिज करके आई है और बेटी को सीख दे रही है कि तू लव मैरिज कर ले, लड़का पसंद कर ले, उसी से मैं शादी कर दूँगी। बेवकूफ़ कहीं की, तू तो अंदर कमरे में घुसी रहती है, तुझे तो पता ही नहीं है कि दुनिया कैसी है, दुनियादारी क्या है। मेरी एक लौती बेटी है, मैं ऐसे ही किसी नल्ले से शादी नहीं कर दूँगा। इसके लिए कोई अच्छा सा राजकुमार लेके आऊँगा।